नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YOGI IAS YouTube channel पर। और आज हम बात कर रहे हैं हिंदी साहित्य के ऑप्शनल सब्जेक्ट, हिंदी साहित्य के हिंदी भाषा और Nagari lipi का इतिहास। अपन इसकी चर्चा कर रहे थे और अपन ने अपन बात कर रहे थे हिंदी की शब्द व्यवस्था तथा शब्द संपदा के बारे में। इसमें हमने शब्द का अर्थ तथा वर्गीकरण कंप्लीट कर लिया था और अब हम आ जाते हैं ये शब्द का अर्थ वर्गीकरण कितने प्रकार के थे? चार प्रकार के। स्रोत की दृष्टि से, प्रयोग के संदर्भ की दृष्टि से, निर्माण या गठन की दृष्टि से, परिवर्तनशीलता या परिवर्तनीयता की दृष्टि से, ये चार प्रकार के थे। अब हमने इन सब के बारे में अलग-अलग प्रकार से चर्चा कर ली थी। और फिर हम आ जाते हैं अपन सेकंड वाला, दूसरा, ये है शब्द निर्माण की प्रमुख युक्तियाँ। शब्द निर्माण की प्रमुख युक्तियाँ, ये क्या दूसरा वाला है। तो शब्द निर्माण की प्रमुख युक्तियाँ, भाषा में कुछ ऐसी युक्तियाँ होती है जो खुद शब्द न होकर भी शब्दों के निर्माण में अति महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। ऐसी तीन युक्तियाँ प्रमुख हैं, ठीक है। पहला आ जाता है क उपसर्ग, ख प्रत्यय या परसर्ग और ग संधि और समास। शब्द निर्माण की प्रमुख युक्तियाँ कितने प्रकार की होती है? तीन प्रकार की, उपसर्ग, प्रत्यय, संधि और समास। अब पहला अपन चर्चा करेंगे के उपसर्ग की। ये शब्द नहीं शब्दांश है जो किसी शब्द के पूर्व में जुड़कर अर्थ परिवर्तन कर देते हैं। जैसे निराकार बराबर निर प्लस आकार, इसमें आकार शब्द के पूर्व में निर उपसर्ग लगने से अर्थ का परिवर्तन हो गया है। ध्यातव्य है कि उपसर्ग स्वतः सार्थक नहीं होते, अतः इन्हें शब्द नहीं माना जा सकता, किंतु इनका प्रभाव अर्थपूर्ण होता है। उपसर्ग किसे कहते हैं? जो कि किसी शब्द के आगे उपसर्ग लग, लग जाने से उसको क्या उपसर्ग कहते हैं। हिंदी में उपसर्ग प्राय तीन स्रोतों से तीन स्रोतों से आए हैं, संस्कृत से, फारसी से एवं हिंदी में स्वतः विकसित उपसर्ग हैं। संस्कृत से संस्कृत के उपसर्ग लगभग बाईस हैं, जैसे सम, प्रस्थ, सत इत्यादि। इनके उदाहरण इस प्रकार हैं: सम प्लस उचित समुचित, सत प्लस संग सत्संग, और पर प्लस दूषण प्रदूषण, और सत प्लस जन सज्जन। ये किसके? संस्कृत के उपसर्ग है। और संस्कृत के उपसर्ग कितने प्रकार के हैं? बाईस, बाईस मतलब बाईस उपसर्ग है संस्कृत के अंदर। फिर आ जाते हैं अपन फारसी, फारसी के उपसर्ग भी हिंदी में बड़ी संख्या में प्रचलन में है, जैसे हम, ला, बा, बे इत्यादि। इनके कुछ उदाहरण हैं हम प्लस राई हम राही, बा प्लस कायदा बाकायदा, ला प्लस जवाब लाजवाब, बे प्लस बाक बेबाक। हिंदी की परंपरा में भाषिक विकास के साथ साथ कुछ उपसर्ग स्वतः विकसित हुए हैं। इन उपसर्गों में में स, अन, पर आदि प्रमुख है। इनके उदाहरण इस प्रकार हैं। स प्लस पूत सपूत, पर प्लस वर्ती परवर्ती, अन प्लस जान अनजान, पर प्लस देश परदेश। तो ये किसके उदाहरण हो गए? उपसर्ग के। उपसर्ग के अंदर मतलब संस्कृत, फारसी और हिंदी के भी उदाहरण मतलब आते हैं उपसर्ग के अंदर। तो हमारा उपसर्ग कंप्लीट हो गया। फिर आ जाते हैं अपन प्रत्यय के ऊपर। अब आ जाते हैं प्रत्यय या परसर। ये भी शब्दांश हैं, पर ये उपसर्ग के विपरीत शब्द के अंत में आकर अर्थ परिवर्तन करते हैं, जैसे पन, लड़कपन, बचपन इत्यादि। संस्कृत की प्रत्यय परंपरा बहुत समृद्ध है, जिसे हिंदी में प्राय स्वीकार किया गया है। संस्कृत के प्रत्ययों को दो भागों में बांटा गया है, कृदंत या तद्धित। जैसे कि आपने देखा उपसर्ग, उपसर्ग के अंदर क्या होता है, आगे प्रत्यय लगता है उपसर्ग के शब्द के आगे, और सॉरी प्रत्यय न, प्रत्यय नहीं, उपसर्ग मतलब कि आगे लगता है शब्द के आगे और प्रत्यय शब्द के पीछे लगता है। तो अब प्रत्यय कितने प्रकार के होते हैं? संस्कृत के प्रत्यय कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, कृदंत और तद्धित। कृदंत ये वह प्रत्यय है जो किसी जो किसी धातु के अंत में लगते हैं, जैसे कि एरा, आक इत्यादि। इनके उदाहरण निम्नलिखित है। क अध्यापक, रक्षक, फिर है आक, तैराक, एरा, लुटेरा, आलू, झगड़ालू। ये क्या है? कृदंत प्रत्यय हैं। फिर आ जाते हैं अपन तद्धित प्रत्यय पर। तद्धित प्रत्यय पर ये वह प्रत्यय है जो क्रियाओं के अतिरिक्त अन्य सभी प्रकार के शब्दों जैसे संज्ञा, विशेषण आदि में जुड़ते हैं, जैसे पा, पन, आ इत्यादि। इनके कुछ उदाहरण इस प्रकार हैं। पा बुढ़ापा, बह, बहनापा, आ प्यासा, निराशा, फिर है पन बचपन। तो ये क्या तद्धित, तद्धित प्रत्यय के उदाहरण हो गए। कितने हो गए? तीन तीन प्रकार के। फिर हिंदी के अपने प्रत्यय भी काफ़ी मात्रा में है। इस संदर्भ में एक विशेष बात यह भी है कि संस्कृत से हिंदी के विकास की प्रक्रिया में जिन शब्दों में सर्वाधिक विकास हुआ है उनमें से एक क्षेत्र प्रत्ययों का भी है। ऐसे प्रत्ययों में आरी, आहट, अक्कड़ इत्यादि प्रमुख है। इनके कुछ उदाहरण इस प्रकार हैं। अक्कड़, भुलक्कड़, पियक्कड़, आहट, फुसफुसाहट, आरी, पुजारी। ये क्या हो गए? हिंदी के कुछ अपने प्रत्यय हो गए। हिंदी के जो हिंदी भाषा है उसके खुद के अपने प्रत्यय हो गए।
तो ये अपना दूसरा खे वाला प्रत्यय कंप्लीट हो गया। अब अपन आ जाते हैं गे के ऊपर संधि और समास। ये भाषा की वह युक्तियाँ हैं जिनमें अलग अलग शब्द या शब्दांश आपस में जुड़कर एक नए शब्द का निर्माण करते हैं। समास का संयोग दो शब्दों के परस्पर जुड़ने से ही होता है, जबकि संधि एक शब्द व दूसरे शब्दांश के बीच हो सकती हैं। अभी तक उदाहरणों में कई बार संधियों के उदाहरण हमने देखे हैं, जैसे निर प्लस आकार निराकार तथा सत प्लस जन सज्जन आदि। यह अपने पहले ऊपर भी देखे थे उपसर्ग के अंदर, और फिर आपस आपने अपन संधि और समास के अंदर भी अपन देख रहे हैं। अब हम समास के संदर्भ में विशेष चर्चा करेंगे। ये ऊपर था अपने संधि, अब अपन समास के। हिंदी में प्रयुक्त रूप से चार प्रकार के समास स्वीकार किए गए: अवयवी भाव, तत्पुरुष, द्वंद्व तथा बहुव्रीहि समास। इनकी संक्षिप्त व्याख्या इस प्रकार है। पहला है अवयवी भाव समास। अवयवी भाव समास ये वह समास है जिसमें पूर्व पद प्रधान हो व उत्तर पद गौण हो, जैसे प्रतिदिन। अवयवी समास किसे कहते हैं? जिसमें जो पूर्व का पद होता है वो प्रधान होता है और जो उत्तर का पद वो गौण होता है, जैसे प्रतिदिन। तो इसमें प्रति, प्रति यानी कि रोज, तो प्रति का मतलब क्या हो गया, एक ये प्रधान शब्द हो गया और दिन इसका गौण हो गया, तो दिन आने वाला हमेशा का दिन। फिर आ जाता है अपना दूसरा तत्पुरुष समास है। ये वह समास है जिसमें उत्तर पद प्रधान हो और पूर्व पद गौण हो, जैसे घुड़सवार, हस्तलिखित इत्यादि। जैसा कि अपन ने अवयवी समास के अंदर क्या देखा, पूर्व पद प्रधान होता है, उत्तर पद गौण। जस्ट इसका उल्टा होता है तत्पुरुष समास, इसके अंदर उत्तर पद प्रधान होता है और पूर्व पद क्या होता है, गौण होता है। जैसे कि घुड़सवार, तो मतलब पूर्व उत्तर, उत्तर पद जो कि मतलब कि प्रधान होता है, जैसे कि गुड़, घोड़ों की सवारी, और फिर सवार, सवार एक क्या हो गया, गौण हो गया। फिर आ जाता है अपन तत्पुरुष समास के दो भेद माने गए हैं, कर्मधारय समास और द्विगु समास। ध्यातव्य है कि कुछ तत्पुरुष समास ऐसे भी हो सकते हैं जो इन दोनों में शामिल न होते हो। इन दोनों का संक्षिप्त परिचय इस प्रकार है। तो तत्पुरुष समास कितने प्रकार के, दो, दो प्रकार के होते हैं, एक कर्मधारय समास और एक द्विगु समास। तो कर्मधारय समास क्या होता है? वह समास जिसमें पूर्व पद विशेषण तथा उत्तर पद विशेष्य हो, जैसे नील गाय। अब कर्मधारय समास किसे कहते हैं? जिसमें पूर्व पद विशेषण तथा उत्तर पद विशेष्य हो, जैसे कि नील गाय, नील गाय। फिर आ जाता है द्विगु समास। द्विगु समास वह समास जिसमें पूर्व पद कोई संख्या हो तथा वह उत्तर पद की व्याख्या करती हो, जैसे चतुर्भुज, चौराहा, अष्टावक्र, सत सही इत्यादि। इसके अंदर जैसे द्विगु पूर्व पद कोई संख्या हो, जैसे चतुर्भुज तो चतुर चार ये एक संख्या हो गई, फिर वापस चौराहा चौराहा चार वापस संख्या हो गई, फिर अष्टावर्ग अष्टा एक संख्या हो गई, सत सही सत एक संख्या हो गई, तो ये क्या हो गया? द्विगु समास। तत्पुरुष समास कितने प्रकार के? दो प्रकार के, कर्मधारय समास और द्विगु समास। फिर आ जाते हैं अपन तीसरे के ऊपर से द्वंद्व समास। यह वह समास है जिसमें पूर्व पद तथा उत्तर पद बराबर महत्व के हो। द्विगु समास किसे कहते हैं? जिसमें पूर्व पद तथा उत्तर पद बराबर महत्व के हो, दोनों पद बराबर महत्व के हो। जैसे दाल रोटी, दाल और रोटी दोनों ही बराबर महत्व रखते हैं, माता पिता दोनों ही बराबर महत्व रखते हैं, ज्वार भाटा दोनों ही बराबर महत्व रखते हैं, हेरा फेरी इत्यादि। फिर आ जाता है अपना बहुव्रीहि समास। ये वह समास है जिसमें दोनों शब्द मिलकर किसी तीसरे अर्थ की व्यंजना करें। बहुव्रीहि समास किसे कहते हैं? जिसमें दोनों शब्द मिलकर किसी तीसरे शब्द की व्यंजना करते हो। योग रूढ़ शब्द ही इस प्रकार से बहुव्रीहि समास कहलाते हैं। उदाहरण के तौर पर दशानन। तो दशानन किसका नाम, किसका नाम है? रावण का। तो जैसे कि शब्द, दो शब्द जैसे कि दस प्लस आनंद, दो, ये जो शब्द है दो शब्द से मिलकर बना है, दस प्लस आनंद से मिलकर बना है, पर इसका अर्थ क्या होता है? रावण। इन दोनों से भिन्न एक अन्य अर्थ निकला है। ऐसे ही नीलांबर, चक्रपाणि इत्यादि भी इसी के, इसी समास के उदाहरण हैं। तो ये अपना, ये अपना पहला पहला कंप्लीट हो गया। दूसरा जो है शब्द निर्माण की प्रमुख युक्तियाँ उपसर्ग, प्रत्यय और संधि, ये कंप्लीट हो गया। अब हम आ जाते हैं तीसरे के ऊपर पद संरचना। आमतौर पर शब्द वह पद को पर्यायवाची माना जाता है, पर इन, पर इनमें एक अंतर है। शब्द स्वयं में स्वतंत्र भी हो सकता है, किंतु वही शब्द जब व्याकरण सम्मत नियमों के आधार पर किसी वाक्य में निश्चित स्थान ग्रहण कर लेता है तो पद बन जाता है। जैसे राम ने रावण को मारा, जैसे कि ये क्या एक अलग अलग शब्द है, क्या है ये एक अलग अलग शब्द है, बट इन अलग अलग शब्दों से मिलकर एक वाक्य बन जाता है। राम ने रावण को मारा, ये एक पूरा वाक्य बन गया, किंतु राम ने रावण को मारा वाक्य में ये पांच पद बन गए हैं। जब तक जब तक ये शब्द थे हम इनका स्थान परिवर्तन कर सकते थे, पर अब स्थान जब तक कि अगर ये मतलब कि शब्द थे तब तक हम इसका स्थान परिवर्तन कर सकते थे, पर जब ये एक अब स्थान परिवर्तन करने से अर्थ के परिवर्तित होने की संभावना हो जाएगी। अब अगर जैसे कि एक वाक्य बनने के बाद अगर अब अपन इसके शब्द में परिवर्तन करते हैं तो इसके अर्थ में परिवर्तन हो जाएगा। अब हो, फिर आता है हिंदी में पदों का वर्गीकरण दो भागों में किया जाता है, विकारी पद तथा अविकारी पद या अवयव।
यह यह मतलब वर्गीकरण ठीक वही है जो हमने परिवर्तनीयता की दृष्टि से शब्दों के अंतर्गत पढ़ा था। अपने पहले जो परिवर्तन, परिवर्तनीयता की दृष्टि से शब्दों के अंतर्गत पढ़ा था ना, उसमें विकारी शब्द विकारी शब्द और अविकारी शब्द आते थे। उससे इसमें भी वही होता, जैसे कि विकारी पद होते थे, वही इसमें विकारी विकारी शब्द होते थे, उस, इसमें विकारी पद हैं और अविकारी शब्द में इसमें अविकारी पद हैं। तो और अब पद संरचना के बारे में आगे हम पार्ट दो के अंदर पढ़ेंगे इसके। ये यहाँ तक आज का कंप्लीट हो गया। अपन पार्ट कल मानक हिंदी की व्याकरणिक संरचना हम कल स्टार्ट करेंगे। यहाँ तक आपको समझ में आ गया? तो वापस एक बार रिवाइज कर लेते हैं। आज हमने क्या पढ़ा? ये शब्द निर्माण की प्रमुख युक्तियाँ, ये कितने प्रकार के? तीन प्रकार के, उपसर्ग, प्रत्यय, संधि। फिर अपन ने उपसर्ग और प्रत्यय और समास, संधि और समास के बारे में चर्चा की थी। फिर अपना पद संरचना पद संरचना में अपन ने जैसे कि पद संरचना के बारे में पढ़ा और पद मतलब कि हिंदी में पदों का वर्गीकरण भी दो भागों में किया गया, विकारी पद और अविकारी अविकारी पद, जो वही परिवर्तनीयता की दृष्टि से शब्द शब्द में था विकारी पद और अविकारी पद वो शब्द, तो वही इनका इनका भी उसी प्रकार अलग अलग वर्गीकरण होगा। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया। अगर आपको मेरा लेक्चर अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना भूलें, क्योंकि आपका कमेंट, आप कमेंट करोगे कि आपको ये मेरा मतलब वीडियो कैसा लगा, तभी मैं आगे कुछ और मतलब अच्छा कर पाऊँगी। और मेरी ये पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए मेरे Telegram channel Yogi IAS video के ऊपर आप ज्वाइन करके मेरा पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you so much.